fitkari को इन दो चीज़ों के साथ मिलाकर लगा लीजिए, चेहरा आपका इतना ज़्यादा ब्राइट टाइट हो जाएगा कि हर कोई पूछेगा कि क्या लगाया। आपके चेहरे के सारे दाग धब्बों को रिड्यूस करेगा और एक बार में ही आपका चेहरा बिल्कुल ब्राइटन अप और क्लीन अप हो जाएगा।
हे फैमिली, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे चैनल ishaayra पे और मैं हूँ स्मृति। कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब स्वस्थ होंगे, अपना बहुत अच्छे से ख्याल रख रहे होगे और बहुत ज्यादा पॉजिटिव होगे। सबसे पहले कमेंट सेक्शन में ये लिख के बताइए कि आज का आपका दिन कैसा गया और सबसे ज्यादा पॉजिटिव थॉट क्या आया आपके पूरे दिन में। एक पॉजिटिव थॉट जरूर लाइए अपने, अ, डेली रूटीन में, फिर देखिए आपकी स्किन भी कमाल करेगी, आपका रूटीन भी कमाल करेगा और आप खुद भी कमाल करोगे। तो हे एवरीवन, कैसे हो आप सब? आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी एक इतना अच्छा बेहतरीन वाला DIY जो आपके काले दाग धब्बों को रिड्यूस करेगा, आपकी कितनी भी पुरानी झाइयाँ हो, झुर्रियाँ हो, उसको ये रिड्यूस करेगा। साइंस ऑफ एजिंग, जो कि कभी-कभार क्या होता है हमारे दिनचर्या के हिसाब से, हमारे रूटीन के हिसाब से ज़्यादा तेज हो रही है। आप हो तो 30-32 के, लेकिन लगते हो 40-45 के। इसमें मैं एक इतना अच्छा और बेहतरीन वाला इंग्रेडिएंट डाल रही हूँ जो आपकी स्किन की झाइयों को, झुर्रियों को बहुत स्पीड से रिवर्स करेगा, ठीक करेगा। तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। पर वीडियो में जाने से पहले एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस वीडियो के थ्रू मेरे चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। हफ्ते में लाती हूँ मैं यहाँ पे 3 दिन बेहतरीन वाले DIY जिसको लगा के मेरा परिवार खुश है। अगर आप भी इस परिवार के सदस्य बनना चाहते हो तो आपको क्या करना है, साइड में सब्सक्राइब की बटन है उसको हिट कर दीजिएगा, बेल बटन को जरूर हिट कर दीजिएगा जिससे आने वाले सारी वीडियोस के आपको नोटिफिकेशंस मिल जाए। थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज लाइक जरूर कर दीजिएगा। आप लोग लाइक नहीं करते हो प्लीज यार लाइक कर दीजिए। लाइक करने से मैं भी मोटिवेट होती हूँ और बस यही सोचती रहती हूँ कि और क्या मैं नेक्स्ट बेहतरीन वाला वीडियो लाऊं जिसको लगा के मेरा परिवार बिल्कुल खुश हो जाए और उसकी जो उनकी जो स्किन है वाह भाई वाह कमाल ही धमाल ही करे। तो चलिए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो जी सबसे पहले हम यहाँ पे लेंगे सब्जियों का राजा आलू, जो हर घर में पाया जाता है। इसको आपको अच्छे से धो लेना है और छिलकों सहित आपको इस तरीके से घिस लेना है। घिसने के बाद आपको इसका पूरा जूस निकाल लेना है। चाहो तो आप हाथ की मदद से निकाल सकते हो, नहीं तो आप छन्नी की मदद से निकाल सकते हो। इसके बाद जब हम अपना पैक लगाना स्टार्ट करेंगे तो मेक श्योर हमको अपना चेहरा अच्छे से क्लीन करना है। तो मैं यहाँ पे हल्का सा गुनगुना पानी के साथ और एक कॉटन की हैंकी के साथ अपने पूरे फेस को क्लीन कर ले रही हूँ। हल्का सा गुनगुना पानी होगा तो हमारे जो पोर्स हैं वो अच्छे से ओपन अप हो जाएँगे और पूरा अच्छे से क्लीन हो जाएँगे।
आलू में होता है स्टार्च जो हमारे स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। अच्छा, जो हम पहला स्टेप करेंगे उसमें हम करेंगे मसाज। तो यहाँ पे मैंने ली है शुद्ध देसी घी जो कि घर की ही निकली हुई है। हर घर में घी तो होती ही होती है। तो इससे आपको अच्छे से अपने चेहरे पे मसाज करनी है। ये जो देसी घी है ये हमारे स्किन को बहुत अच्छे से पेनिट्रेट करता है, हमारे स्किन के फाइन लाइंस और रिंकल्स को रिड्यूस करता है, हमारे स्किन को टाइटन अप और ब्राइटन अप करता है। ये देसी घी हमारी मांसपेशियां जो होती है ना स्किन की, इसको बहुत अच्छे से रिलैक्स करके एक नई चमक लेके आता है। देखिए मेरी स्किन कितनी प्लम्पी प्लम्पी हो गई। तो इस तरीके से आपको पाँच मिनट तक मसाज कर लेनी है। अब बारी आती है पैक लगाने की, तो हम इसके ऊपर ही पैक लगाएंगे। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ वही घिसा हुआ आलू। जो आलू होता है इसमें भरपूर मात्रा में स्टार्च होता है। और अब मैं ले रही हूँ यहाँ पे एक चम्मच गेहूं का आटा। गेहूं का आटा बेस्ट होता है, इसमें होता है अल्फा आर्बुटिन जो हमारी स्किन को ब्राइटन अप करती है। अब मैं यहाँ पे जो थर्ड इंग्रेडिएंट ले रही हूँ वो बहुत ही ज़्यादा चमत्कारी है। जी हाँ, ये है fitkari. हम लोग तो fitkari बोलते हैं, इंग्लिश में एलम बोलते हैं, आप क्या क्या बोलते हैं बताइएगा। एक चुटकी fitkari लेनी है और इसको आपको अच्छे से इन तीनों को मिक्सचर बना लेना है। कुछ इस टाइप से मिक्सचर बनेगा। इस मिक्सचर को आपको अपने पूरे फेस पे लगाना है। और चूंकि हमने यहाँ पे घी की पहले ही मालिश कर ली है तो fitkari क्या करती है, हमारे स्किन के पोर्स को टाइट करती है और हमारे स्किन को ड्राई कर देती है। लेकिन हमने घी की मसाज कर रखी है तो हमारी स्किन बिल्कुल भी ड्राई अप नहीं होगी और साथ में ये कमाल भी बहुत अच्छा करेगी। ये आपके चेहरे की झाइयों को बहुत स्पीड से रिड्यूस करेगी। हफ्ते में अगर आप दो बार लगा लोगे तभी देखिए आपके चेहरे की रिंकल्स कितनी स्पीड से धीमे धीमे ख़त्म हो जाएंगे। और अब मैंने इसको अपने हाथों में भी लगा लिया। मैं सारे diy अपने हाथों में भी लगा लूँ, लगाती हूँ और मैं आपसे भी कहती हूँ हाथों को इग्नोर मत करिए। अब मैंने पाँच मिनट लगा, लगा, मतलब लगा के छोड़ दिया और इसके बाद मैं क्लीन कर रही हूँ। मेरा फेस देखिए कितना ज़्यादा क्लीन हो गया। और प्लीज़ लाइटिंग इशू को थोड़ा सा इग्नोर करिएगा क्योंकि मैं दिन में धूप की रोशनी में डे नाइट में शूट करती हूँ, तो कभी जहाँ धूप लग जाती है तो वहाँ पे धूप की रोशनी आ जाती है, तो थोड़ा सा फ्लैक्चुएट होता है, तो प्लीज़ इग्नोर करिएगा। तो इस तरीके से पाँच मिनट रहने के बाद मैंने अपना फेस धो लिया है और देखिए क्या चमक आई है फेस पे। fitkari क्या गजब का असर करती है। और जो इसमें मैंने आलू का रस मिलाया उसमें स्टार्च होता है, उसमें होती है ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़, वो हमारे साइंस ऑफ एजिंग को दूर करती है, हमारे दाग धब्बों को रिड्यूस करती है। इसके बाद आपको मॉइस्चराइज़र लगाना मस्ट है, बिल्कुल मत स्किप करिएगा। तो मैं यहाँ पे अपना मन पसंदीदा मॉइस्चराइज़र लगा रही हूँ, ये है सनस्क्रीन। आप भी ज़रूर लगाइएगा और लगाने के बाद आप इसकी मसाज करिए सिर्फ दो मिनट तक।
अच्छे से, जिससे पेनिट्रेट हो जाए। उसके बाद जो चेहरे पे आप चमक देखोगे ना, इट वॉज़ अनबिलीवेबल. थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।
तो दोस्तों देखा आपने कितना अच्छा रिजल्ट आया है और मैं आपको गारंटी देती हूँ कि पहले ही एप्लीकेशन से आपको बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा, जो आप खुद फील करोगे, जो विजिबल होगा, जो दिखाई देगा, जो समझ में आएगा। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की प्रेजेंटेशन, आज की प्रस्तुति। उम्मीद करती हूँ कि आपको अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी। हेल्पफुल लगी होगी तो प्लीज़ यार subscribe to my channel, hit the bell button, जिससे आने वाली सारी वीडियो से आप अपडेटेड रहो। और इसको अप्लाई ज़रूर करिएगा। इसको आप हफ्ते में दो दिन ज़रूर अप्लाई करिए, या दो दिन अप्लाई करने से ही आपको फ़र्क पहले ही हफ्ते से महसूस होने लगेगा। और कमेंट सेशन में आके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा रिजल्ट मिला। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care.